जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे HSBhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको चैत्र पूर्णमासी से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। 16 अप्रैल की चैत्र पूर्णमासी रहेगी। इस दिन आपको कौन-कौन से उपाय करने हैं, क्या नैवेद्य खाना है, यह संपूर्ण जानकारी आपको is video के माध्यम से प्राप्त होगी। जो भी चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी बटन को दबा के ऑल को दबा दें हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। मेरे चैनल पर आपको हर प्रकार की धर्म से रिलेटेड वीडियो प्राप्त होती रहेंगी। पूर्णमासी का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हैं, उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। शास्त्रों में कहा गया है कि जिस घर में पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की कथा की जाती है, उस घर में साक्षात लक्ष्मी नारायण का वास होता है। पूर्णमासी के दिन हल्दी से घर में स्वास्थ्य चिन्ह बनाना चाहिए। पूर्णमासी के दिन भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है। भगवान विष्णु की पूजा करें, उनके सामने दीपक जला में नैवेद्य अर्पण करें और सत्यनारायण भगवान की कथा का श्रवण करना चाहिए। पांचों अध्याय आपको पढ़ने चाहिए। इस दिन हरिवंश पुराण भी भगवान के सामने बैठ करके पढ़ सकते हैं। चैत्र पूर्णमासी के दिन हनुमान जी का जन्म हुआ था। इस दिन हनुमान जी का जन्म उत्सव भी मनाया जाता है। दोस्तों, खाने की जो चीज़ होती है इसका महत्व तो सबसे ज़्यादा होता है, जिसे हम प्रसाद बोलते हैं। आपने देखा होगा कि हम मंदिर जाते हैं और मंदिर में भगवान को नैवेद्य अर्पण करते हैं या घर पे नैवेद्य अर्पण करते हैं और सभी परिवार वाले उस नैवेद्य को खाते हैं। ये भगवान का आशीर्वाद होता है। भगवान की कृपा दृष्टि बरसती है नैवेद्य खाने से। साथ ही हमारे शरीर में भी लाभ मिलता है। हमारे ऊपर अगर कोई दोष होता है तो वो शांत हो जाता है। तो इस दिन विशेष उपाय किए जाते हैं। तुलसी माता की पूजा, गौ माता की पूजा, सत्यनारायण भगवान की पूजा इस दिन की जाती है। हनुमान जी का पूजन विशेष महत्व है। तो इस दिन आपको क्या करना है कि सत्यनारायण भगवान के सामने एक कटोरी में आपको गाय का घी लेना है और उसमें डाल देनी है थोड़ी सी शक्कर। साथ ही आपको सत्यनारायण भगवान की फ़ोटो और हनुमान जी की फ़ोटो, दोनों फोटो रख लें और शक्कर डाल लें। साथ ही केले का फल और तुलसी पत्र, ये चीज़ें भगवान के सामने रख दें। अब आप भगवान के सामने संतान गोपाल मंत्र का जाप कर लीजिए। संतान गोपाल मंत्र का जाप कर लीजिए। अगर आपको पुत्र चाहिए, धन चाहिए, तो महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् या श्री महालक्ष्मी नमः, ओम हनुमंते नमः, इन मंत्रों का जाप करिए एक माला कम से कम। फिर देखना कितनी जल्दी आपको जो असर दिखता है। और उसके बाद में भगवान की आरती करिए और इस प्रसाद को आप खा लीजिए। दोस्तों, इतना ज़्यादा प्रभाव आपको दिखेगा कि जल्दी से जल्दी मनोकामना आपकी पूरी हो जाएगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम हनुमंते नमः जरूर लिखें।